नमस्कार दोस्तों, rajasthan mausam को लेकर अभी अभी की सबसे बड़ी खबर, मौसम विभाग की जो भविष्यवाणी थी वो बिल्कुल सटीक निकली है और पूर्वी जिलों में मूसलाधार बारिश शुरू हो गई है। अलवर, भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर और करौली दोस्तों यहाँ पर एकाएक मौसम पलटा है। अचानक से दोस्तों अंधकार सा छा गया और मूसलाधार बारिश यहाँ पर शुरू हो गई है। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि जयपुर मौसम केंद्र के अनुसार आगामी चार दिन तक प्रदेश के अठारह जिलों सहित कई स्थानों पर भारी बारिश होने की संभावना है। इन चार दिनों में राजधानी जयपुर सहित दौसा, भरतपुर, बूंदी, कोटा, झालावाड़, बारां, अलवर, झुंझुनू, सीकर, बीकानेर, चूरू, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, अजमेर, भीलवाड़ा, नागौर, टोंक आदि आदि जिले दोस्तों इनमें शामिल हैं, जहां पर ये दोस्तों हाईलाइट जिले हैं और यहां पर सबसे अत्यधिक बरसात होने वाली है। पिछले 24 घंटों में दोस्तों जैसलमेर के कुछ इलाके और जयपुर में दोस्तों अच्छी बरसात रिकॉर्ड की गई है। इस दौरान प्रदेश के कई जिलों में भारी तो एक दो स्थानों पर अति भारी बारिश भी दोस्तों हो सकती है। साथियों, अगले दो दिनों में बंगाल की खाड़ी में एक लो प्रेशर एरिया सिस्टम विकसित होने के कारण राजस्थान में अगले सप्ताह दोस्तों भारी से बहुत ही भयंकर बारिश होने की संकेत मौसम विभाग के द्वारा जताए गए हैं। साथियों बता दें, अब की बार राजस्थान में आकाशीय बिजली गिरने की भी घटना लगातार सामने आ रही है, जिसमें कई लोगों की दोस्तों अब तक जान चली गई है। वहीं इससे पहले जो बारिश हुई थी दोस्तों वो भी जो प्री मानसून थी वो भी ताबड़तोड़ बारिश थी और उसमें भी दोस्तों कई लोगों के जो कच्चे मकान थे वो ढह गए थे, जिसके कारण दोस्तों भारी नुकसान हुआ था। और इस साल मौसम विभाग का अनुमान है कि औसत से अत्यधिक बरसात पूरे राजस्थान में होने वाली है। ऐसे में किसान भाइयों के लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि अच्छी बारिश होगी तो जो जल स्तर है वो भी बढ़ेगा। फिलहाल दोस्तों आपको बता दें, एक दिन अभी पिछले 24 से 48 घंटों में इतनी ज़बरदस्त बारिश हुई कि जो काली सिंध और चंबल नदियां हैं वो दोस्तों उफान पर आ गई। चंबल नदी दोस्तों इतने उफान पर आ गई कि जो कोटा और सवाई माधोपुर मार्ग है वो दोस्तों थोड़ी देर के लिए बंद भी करना पड़ा। अब आगामी चार दिन राजस्थान के लिए अच्छे रहने वाले हैं। झमाझम बारिश आप सभी को देखने को मिलेगी। rajasthan mausam से जुड़ी हर पल की अपडेट पाने के लिए अभी ही चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस जरूर करें तथा हमारी वीडियो आप कहां से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।